Hello दोस्तों, welcome back to Powergenix, this is Vikas. आज हम करने वाले हैं abs workout. हम अपने workout में abs workout को कई बार करना भूल जाते हैं, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। हम वीक में दो बार अपने abs को ट्रेन कर सकते हैं, जिसमें आज हम करने वाले हैं अपने internal obliques, external obliques, upper abs, lower abs, अपनी साइड्स, लव हैंडल्स। ये बहुत ज़रूरी पार्ट है हमारे बॉडी का। जैसे अदर मसल ग्रुप है, ऐसे हमारे abs के भी मसल ग्रुप हैं, तो इसको ज़रूर ट्रेन करें। तो आज हम बैक टू बैक पाँच से छः एक्सरसाइज लगाएंगे और आप इसी तरह से करें। काफ़ी एडवांस और intense workout रहेगा। इसके बाद अगर आप अच्छी डाइट फॉलो करते हैं तो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। With in a one month और टू मंथ अपने abs की आप एक अच्छी शेप ले पाएंगे, जो देखने में भी अच्छी लगेगी और आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस भी आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना workout.
हमारी सबसे पहली एक्सरसाइज है रिवर्स क्रंचेस। यहाँ पे मैं इसको बेंच पे परफॉर्म कर रहा हूँ, आप चाहो तो इसको ज़मीन पे भी लगा सकते हो, राइट। ये हमारे लोअर abs के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। इसके साथ साथ इससे हमारी रेक्टस एब्डोमिनस की स्ट्रेंथ भी बहुत अच्छी हो जाती है। इसके हम पंद्रह से सोलह रैप लगाएंगे, करेक्ट फॉर्म में लगाएंगे जैसे कि मैं वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ, राइट। और लास्ट में आप चाहो तो इस तरह से भी इसको लगा सकते हो, थोड़ा अगर इंटेंस आपको करना है। बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है। इसके साथ हमारा जो सुपर सेट है वो है हैंगिंग नी रेजेस। तो आप इस तरह से दोनों एक्सरसाइज के बैक टू बैक पंद्रह से सोलह रैप लगाएंगे, राइट, और बहुत अच्छे से परफॉर्म करेंगे। हैंगिंग नी रेज में आप देखोगे मेरी बैक बिल्कुल कंट्रोल फॉर्म में है, बिल्कुल मूव नहीं हो रही है मेरी बॉडी, बस सीधे मैं ऊपर की तरफ लेग को लेके जा रहा हूँ और जब नीचे आ रहा हूँ तो उसको स्ट्रेच कर रहा हूँ। हमारी दूसरी एक्सरसाइज है डिक्लाइन क्रंचेस। इसको मैं वेट के साथ लगा रहा हूँ, आप चाहो तो फ्री वेट भी लगा सकते हो। ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है हमारे rectus abdominis, obliques and rectus femoris के लिए। इसके हम पंद्रह से सोलह रैप लगाएंगे और ये हमारे स्पाइनल फ्लेक्शन के लिए भी बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, राइट। कंट्रोल फॉर्म में लगाएंगे। और इसके साथ साथ हमारा जो सुपर सेट है रोप क्रंचेस। रोप क्रंचेस बहुत अच्छी एक्सरसाइज है हमारे अपर एब्डोमिनल के लिए। तो देखिए मैं बहुत ही कंट्रोल फॉर्म में लगा रहा हूँ। इसमें आप वेट अपनी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग लें, बहुत ज़्यादा वेट ना लें जिससे कि आपका जो आ, सेट है वो ख़राब हो जाए। तो बिल्कुल कंट्रोल फॉर्म में लगाएं इसको और इनहेल एक्सहेल का ध्यान रखें, वो हम कई बार मिस कर जाते हैं। abs के एक्सरसाइज में हमें इनहेल एक्सहेल का बहुत ध्यान रखना है, इससे हमें बहुत अच्छे बेटर रिजल्ट्स मिलते हैं। तो ये हमारी सेकेंड एक्सरसाइज थी। अब हम चलते हैं अपनी थर्ड एक्सरसाइज पर जो है we crunches. We crunches हमारे लोअर abs की बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। ऑल those जितनी भी एक्सरसाइज हैं इसमें हमारे सारे एब्डोमिनल एरियाज कवर होते हैं, बट मेजर फोकस जो रहता है जैसे कि we crunches में लोअर abs हमारा मेजर फोकस है। इसके साथ साथ हमारा जो सुपर सेट है वो है प्लैंक साइड टू साइड। ये बहुत ही एडवांस workout है हमारे लोअर abs का और इंटरनल ऑब्लिक्स का। इंटरनल ऑब्लिक्स इसमें पूरी तरह से इन्वॉल्व है। देखिए मैं जिस तरह से कर रहा हूँ साइड टू साइड बैंड, आपको भी इसी तरह से परफॉर्म करना है और इस इन एक्सरसाइज के पंद्रह से बीस रैप लगाने हैं बैक टू बैक। अब हम चलते हैं अपनी फोर्थ एक्सरसाइज पर जो है हैंगिंग साइड रेजेस। देखिए ईच साइड हम पहले पंद्रह रैप लगाएंगे और फिर साइड चेंज करके फिर से हम पंद्रह रैप लगाएंगे। ये हमारी लोअर abs और इंटरनल ऑब्लिक्स की बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है और हमें इसी तरह से इसको परफॉर्म करना है। ध्यान रखना है, अपनी बॉडी को कंट्रोल रखना है, बहुत ज़्यादा मूव नहीं करना है। जो workout हम परफॉर्म कर रहे हैं उसी पे हमारा फोकस आना चाहिए। इसके साथ साथ हमारा है super set lower body twist. ये बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है। फिर से हम इसमें अपने लोअर abs और इंटरनल ऑब्लिक्स को ट्रेन कर रहे हैं। इसको हम ग्राउंड पे लगा सकते हैं, प्लेन सरफेस पे, जिस तरह से मैं आप लगा रहा हूँ। बहुत ही कंट्रोल फॉर्म में रहना है और इनहेल एक्सहेल का ध्यान रखना है। सबसे लास्ट में हमारी जो फिफ्थ एक्सरसाइज है वो है प्लैंक, एल्बो प्लैंक। इसमें हम वेटेड प्लैंक भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने अपनी बैक पे वेट को होल्ड किया हुआ है। आप चाहो तो विदाउट वेट भी लगा सकते हो। आप यहाँ पे नब्बे सेकंड से लेके एक दो मिनट तक आप इसको होल्ड कर सकते हैं। डेढ़ से दो मिनट आपको होल्ड करना है और इसके तीन सेट लगाने हैं। तीन सेट लगाएंगे हम, इसका थर्टी सेकेंड ब्रेक लेंगे और फिर से इसको परफॉर्म करेंगे। और इसी के साथ हमारा आज का workout यहाँ पे फिनिश होता है।
जैसे कि आज हमने abs workout किया है, पाँच से छः एक्सरसाइज लगाई हैं, बहुत intense workout रहा है आज हमारा। तो आप इस workout रूटीन को अपनी किसी भी एक्सरसाइज के साथ वीक में दो दिन ट्रेन करें। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं तो आप इस एक कार्डियो का दिन रख सकते हैं, उसके साथ abs को ट्रेन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कार्डियो नहीं कर रहे हैं तो उसके साथ किसी भी एक्सरसाइज के साथ आप ये workout रूटीन ऐड कर सकते हैं। इसको आ, इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब इसी तरह से आप workout के बाद अपनी डाइट को जरूर मेंटेन करें। ऐसा ना हो कि आप workout अच्छा करें लेकिन डाइट को मेंटेन नहीं करें तो आपको रिजल्ट्स नहीं आएंगे। तो आप इसी तरह से workout फॉलो करते रहिए, डाइट फॉलो करते रहिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। अगर किसी भी तरह की कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, हम उस पर आपको रिप्लाई करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys, take care, bye bye.